वहीं गुजरात में भी आसमानी आफत देखी जा रही है। गुजरात में बारिश का कहर लगातार जारी है। गुजरात में अब तक सैंतालीस लोगों की मौत हो चुकी है। भारी बारिश ने लोगों की मुसीबत बढ़ा दी है। अभी हालांकि एक दो दिन राहत लोगों ने ज़रूर ली थी कि पानी का स्तर नीचे जाएगा, लेकिन फिर से तेज़ बारिश के चलते यहाँ पर लोगों की मुसीबतें जो हैं वो बढ़ गई हैं। सैंतालीस लोगों की अभी तक इसमें मौत हो चुकी है। गुजरात के तेरह जिलों में रेड अलर्ट अभी भी जारी किया हुआ है मौसम विभाग द्वारा और ये चिंता का विषय है क्योंकि रेड अलर्ट जारी किया हुआ है तो ऐसे में प्रशासन की और लोगों की चिंता लगातार बढ़ती जा रही है। हालात कुछ सामान्य होते नजर नहीं आ रहे हैं। ऐसे में एक बार फिर से अगर यहाँ पर बरसात का सिलसिला चलता है तो मुसीबत और भी बढ़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर पानी का जो स्तर है वो अभी भी काफ़ी ऊपर पहुंचा हुआ है। सामान्य होने में उसे काफ़ी वक्त लग जाएगा। ये तस्वीरें देखिए किस तरीके से लोग इस पानी में से निकल कर जा रहे हैं और सुरक्षित स्थानों पर लोगों को शिफ्ट किया गया है। लगातार बाढ़ बारिश जैसे जो हालात बने हुए हैं वो काफ़ी चिंता का विषय बने हुए हैं। और चलिए अब हालातों का जायजा देंगे हमारे सहयोगी गुजरात से मुकेश राजपूत हमारे साथ जुड़ गए हैं, कामरेज भी हमारे साथ है। मुकेश, आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे कि देखिए जिस तरीके से हालात बने हुए हैं, मौसम विभाग की तरफ से अभी भी बारिश का रेड अलर्ट दिया गया है और समस्याएं अब एक के बाद एक वहां की जनता के लिए खड़ी होती जा रही है, क्या कुछ फिलहाल अपडेट है?
जैसे ही ये बारिश का जोर जैसे बढ़ रहा है, जैसे आज भी जो उकाई डैम है जिससे ताप्ती नदी में पानी आता है, जो सूरत की मुख्य नदी है, उसमें आज भी एक लाख साठ हजार क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है और लगातार दो दिन से बहुत ज्यादा बारिश हो रही है। इस बारिश की वजह से सूरत जिले का जो महुआ तालुका है, महुआ तहसील में सहायक नदियां हैं, जिसमें ओलन नदी है, अंबिका नदी है, पूर्णा नदी है। ये नदियों का कल से जलस्तर लगातार बढ़ रहा है और इन इलाकों में कितने कितने गांव हैं, ऐसे जो नीचे वाले गांव हैं, उन गांवों में पानी का भराव लगातार हो रहा है, जिसकी वजह से प्रशासन भी मुस्तैद है। लेकिन आज सुबह की बात करें तो आज सुबह जो मांगरोल तालुका है, मांगरोल तालुका और ओलपाड़ तालुका, ओलपाड़ तालुका के तीन इलाके में स्टेट हाईवे में पानी भर गया है। भारी बारिश के कारण तो लगातार हो रही है कल रात से। और मांगरोल तालुका का एक वडोली गांव है, वडोली जो गांव है उसको संपर्क विहीन हो गया है, उस गांव का सीधा संपर्क टूट गया है। जी
ठीक है मुकेश, आएंगे आपके पास। कामरेज भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं गुजरात से। कामरेज, क्या कुछ rescue operation N D R F S D R F की तरफ से चलाया जा रहा है इलाकों में जहां पर हालात काफी गंभीर बने हुए हैं, प्रशासन द्वारा क्या कुछ कदम उठाए जा रहे हैं?
अक्षय, देखिए जिस तरीके से हालात वहां पर बने हुए हैं, क्या कुछ अपडेट फिलहाल आप दे रहे हैं तापी से और क्या कुछ प्रशासन द्वारा वहां किया जा रहा है?
तापी से जी जरूर कि तापी में तापी में पिछले चौबीस घंटे से भारी बारिश हो रही, जिस जिसकी वजह से यहाँ के जनजीवन पे भारी असर हुई है। जो देखने जाए तो हाँ, फिलहाल अभी भी एक सौ एक सौ दो से ज्यादा जो ग्रामीण क्षेत्र की सड़कें हैं वो भी क्लोज है, बंद है, जिसकी वजह से ग्रामीण क्षेत्र की लोगों की जो सीधी शहर के साथ जो कनेक्टिविटी अभी टूट चुकी है, जिसकी वजह से लोगों को भारी दिक्कत हो रही है। जो बात की जाए तो तापी में जो आ, आ, पास होने वाली जो मिंडोड़ा, तापी, अंबिका, झाखरी जैसी कई नदियां है, उसका जल स्तर बढ़ने की वजह से आ, काफी आ, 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 काफी जल स्तर बढ़ा है और नदी के जो पास के गांव है उस उस गांव में भी पानी और नदी के जाने की वजह से कई गांव में बाढ़ जैसी हालत निर्माण हुई है। जो देखने जाए तो कल से ही N D R F, S D R F और एयरलिफ्ट एयरलिफ्ट और यहाँ की लोकल जो फायर है उनकी वजह उनकी तरफ से लगातार रेस्क्यू की प्रक्रिया जारी है, लोगों को बचाने का प्रयास आ, किया जा रहा है। जो बात की जाए कल दोलान तहसील के जो पंचोल आश्रम चला वहां पे ढाई सौ से तीन सौ बच्चे कल पांच से छह घंटे तक पानी के बाढ़ में फंसे थे और एन डी आर एफ की टीम ने पांच से छह घंटे की लगातार मेहनत के बाद उनको रेस्क्यू करके वहां से सुरक्षित निकाला गया था। जो बात की जाए तो बाढ़ की स्थिति इस, इस क्षेत्र में ऐसे निर्माण हुई है कि नेशनल हाईवे जो बात की जाए तो सूरत से धुलिया नेशनल हाईवे नंबर तिरेपन और यहाँ से वापिस से शामलाजी नेशनल हाईवे नंबर छप्पन, जो दोनों नेशनल हाईवे कल बंद होने की नौबत आई थी। रात को देर रात तक बंद थे नेशनल हाईवे, जिसकी वजह से लंबी गाड़ियों की कतार हाईवे पर लग गई थी और यहाँ की कनेक्टिविटी टूटी थी। जो बात की जाए तो एक सौ एक सौ दो से ज्यादा ग्रामीण क्षेत्रों के जो मार्ग है वो अभी भी बंद है, जिसकी वजह से लोगों को भारी दिक्कत हो रही है। सीधे शहर के साथ कनेक्टिविटी भी टूटी है। जो बात की जाए तो व्यारा शहर मेरे पीछे आप देख रहे हैं जो मिंढोड़ा नदी है और मिंढोड़ा नदी का जल स्तर कल इतना काफी बढ़ गया था, जिसकी वजह से नगरीय क्षेत्र के जो इलाके हैं दादरी फड़िया, नवी वसाहत, खट्टर फड़िया, तुलसी पार्क, ऐसे कई इलाके थे, ये कई इलाकों में पा, पानी पानी का पानी का पानी घुस गया था, जिसकी वजह से कई इलाकों के घरों में पानी जाने की वजह से कई इलाक कई घरों के जो घर का सामान था वो बाढ़ में निकल गया था। कई घर का बड़ी बड़ी मात्रा में नुकसान हुई है और यहाँ पे N D R F, S D R F की टीम लगातार लोगों को बचाने का प्रयास कर रही है। जी
ठीक है अक्षय, आएंगे आपके पास। मुकेश भी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कामरेज से अपडेट मुकेश हमें दे रहे हैं। आ, मुकेश, आसपास के इलाकों में और कैसे हालात देखे जा रहे हैं? अभी खबरें कुछ ऐसी भी थी कि मगरमच्छ जो है वो निकल कर रिहायशी इलाकों में पहुंचने लगे हैं, वहां पर लोगों को ये खतरा भी मंडरा रहा है।
सूरत ग्रामीण विस्तार है, जैसे बारडोली है, कामरेज जी
मुकेश जी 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 कंटिन्यू।
जो सूरत सूरत जो इलाका है, सूरत इलाके में बारिश लगातार हो रही है, जिसकी वजह से गाँव में नीचे निचले इलाकों में पानी भरा है और जो हाईवे सूरत के पास हो रहा है, सूरत सूरत और बॉम्बे के बीच का जो नेशनल हाईवे अड़तालीस है, उस पर भी पानी कहीं कहीं भरा रहता है, जिसकी वजह से पानी भर जाने की वजह से थोड़ी आंशिक ट्रैफिक की समस्या हो रही है। और बाकी यहाँ जो जल स्तर बढ़ रहा है उससे लोगों की चिंता जरूर बढ़ रही है। जी।
ठीक है मुकेश, आएंगे आपके पास। अक्षय हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं तापी से। अक्षय, देखिए लगातार नुकसान की खबरें भी आ रही हैं, कई लोगों की इसमें मौत भी हो चुकी है। कितना नुकसान अब तक हुआ है गुजरात में बाढ़ बारिश के चलते, कितने लोगों की मौत हुई है और कितने लोग ऐसे हैं जो अभी राहत शिविर कैंपों में शरण लेने के लिए मजबूर हैं?
और जी बात की जाए तो मैं तापी की बात करूंगा। तापी में ढाई सौ से ज्यादा लोगों हैं जिसको रेस्क्यू करके सुरक्षित जगह पे रखा गया है। जैसे मैं डोलवान तहसील है, वालोड तहसील है, व्यारा के ग्रामीण क्षेत्र है, सोनगढ़ के ग्रामीण क्षेत्र है, वैसे कई तहसील जो नदी तट के जो गांव है उनके जहां पानी का भरा हुआ था वहां के लोगों को वहां के जो शाला है, भवन है, उधर सुरक्षित कल से रखा गया है। और नुकसानी की बात की जाए तो जिस क्षेत्र में पा, पानी का बाढ़ आया था उस क्षेत्र में रोड, सड़कें हैं और आसपास के जो किनारे होते उसका वो भी डैमेज हुआ है और सड़कें भी बाढ़ में बाढ़ के चक, चक्के आने की वजह से सड़कें भी कई सारी डैमेज हो चुकी है। जी
ठीक है अक्षय, और वहीं पर अगर बात की जाए तो क्या लग रहा है कि जिस तरीके से अभी तापी में हालात बने हुए हैं, हालात सामान्य कितने दिनों में हो जाएंगे? हालांकि रेड अलर्ट अभी भी मौसम विभाग की तरफ से बारिश का वहां पर जारी किया है। बारिश होती है तो एक बार फिर से आफत वहां के लोगों के लिए बन सकती है, लेकिन फिलहाल अगर बारिश नहीं हुई तो कितना वक्त लग जाएगा हालात को सामान्य होने में?
जी बात की जाए तो बारिश लगातार जारी है, पिछले चौबीस घंटे से लगातार अनवरत बारिश कंटिन्यू है, जिसकी वजह से पानी का आना ही आ, लगातार जारी है। जो बात की जाए तो तापी जो क्षेत्र है, तापी के क्षेत्र में जो यहाँ बारिश हो रही है वो बारिश तो ठीक, पर मतलब ऊपरी क्षेत्र में जैसे डांग जिला आता है और महाराष्ट्र आता है, वो उस क्षेत्र में भारी बारिश की वजह से यहाँ तक पानी आता है, इसकी वजह से बाढ़ का निर्माण कंटिन्यू रहेगा। और अब मौसम विभाग ने जो आगाही दी है बारिश की, तीन से चार दिन तक ऐसे लगातार बारिश रहेगी, जिसकी वजह से संकट अभी टला ऐसा कहीं न, कह नहीं सकते, क्योंकि पानी का इनफ्लो है कंटिन्यू आ रहा है। और दूसरी बात देखने जाए तो दक्षिण गुजरात के पांच जिले के जो जीवन धारा समान उकाई डैम है उसमें भी पानी का जल स्तर बढ़ा है, जिसकी वजह से उसके, उसके जिसकी वजह से उसके जल स्तर में भी बढ़ोतरी हो रही है और जल सपाटी भी बढ़ रही है, जिसकी वजह से डैम के जो सत्ताधीश है उसकी जल सपाटी मेंटेन रखने के लिए, जल सपाटी जारी रखने के लिए वहां से भी आउटफ्लो की प्रक्रिया जारी है। और अभी देखने जाए तो बारह गेट ओपन कर दिए गए और एक एक से एक लाख या डेढ़ एक लाख या सवा लाख से ज्यादा पानी का आउटफ्लो किया जा रहा है, जिसकी वजह से और तापी नदी के जो सोनगढ़ और व्यारा के व्यारा तहसील के जो तापी तट के जो क्षेत्र है वहां पर भी अभी अलर्ट कर दिया गया है कि नदी के पास ना जाने के लिए फरमान भी जारी कर दिया गया है, जिसकी वजह से ऊपरी क्षेत्र में भी भारी बारिश होने की वजह से तापी में पानी आ रहा है, जिसकी वजह से अभी तो राहत का कोई समाचार कह नहीं सकते। जी।
ठीक है अक्षय, आएंगे आपके पास। मुकेश राजपूत भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लगातार अपडेट दे रहे हैं। मुकेश, फिलहाल क्या लग रहा है आपको कि वहां कामरेज में हालात कब तक सामान्य हो जाएंगे और लोगों की जिंदगी एक बार फिर से कब तक वहां पर पटरी पर वापस आ जाएगी? क्योंकि पूरे गुजरात के हालात इसी तरीके से भयावह बने हुए हैं, जिस तरीके से लगातार घरों में पानी घुस चुका है, नुकसान घरों को काफी पहुंचा है, लोगों को अपनी जिंदगी को वापस सामान्य रूप में लाने में काफी मशक्कत अब करनी पड़ेगी।
जी, जैसी बारिश हो रही है पिछले कई दिनों से, इस बारिश की वजह से जो सामान्य जनजीवन है वो ठप हो रहा है धीरे धीरे। और ये जो बारिश थमने का जो सिलसिला है वो फिलहाल तो नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि ये बारिश पिछले चौबीस घंटे से भी पूरे जिले में हर आपको बता दिया जाए तो नौ तहसील है सूरत जिले के अंदर, नौ तहसील में सभी तहसीलों में लगातार कल से बारिश हो रही है। और ये सूरत जिले में जो पानी आता है वो पहाड़ी इलाकों से आता है, जैसे तापी डिस्ट्रिक्ट हुआ, वहाँ उस महाराष्ट्र का हिस्सा हुआ, वहां से ये उत्तरी इलाकों से जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ जो बारिश होती है वो पानी तापी नदी में आता है। और तापी नदी के साथ साथ सूरत जिले में अन्य सहयोगी नदियां हैं उनमें ये पानी आता है, और जिसकी वजह से जो नाले भी होते हैं कभी कभी पानी बैक भी होता है, तो जो खाड़ी बोलते हैं जिसको गुजराती में नाला बोलते हैं, तो नाले भी बैक होते हैं, जिसकी वजह से छोटे छोटे जो गाँव होते हैं नाले के पास, उन गाँवों के जो आंतरिक रास्ते होते हैं, जो लो लेवल ब्रिज होते हैं, उनके वो पानी में डूब जाते हैं, जिनकी वजह से स्थानीय लोगों को ये आने जाने में, काम पर जाने में, बच्चों को पढ़ाई के लिए स्कूल जाने में ये समस्या हो रही है। जी।
ठीक है मुकेश, शुक्रिया आपका इन तमाम अपडेट्स के लिए। अक्षय, आपका भी शुक्रिया इन तमाम अपडेट्स के लिए। बढ़ते हैं आगे।